कुछ ऐसे छोटे छोटे tricks जो आपके डेली लाइफ में आपको बहुत ही काम आने वाले हैं, आपका मुश्किल से मुश्किल काम भी ईजी हो जाएगा। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो हर रोज़ की तरह आज मैं फिर से लेकर आ चुकी हूँ आपके लिए बहुत ही कमाल की वीडियो। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं आज की सबसे पहली ट्रिक कौन सी है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमें रात के टाइम ज़रूरत पड़ती है, जैसे कोई नाइट क्रीम हो गया या बालों में लगाने के लिए हमें रबर बैंड चाहिए या फिर कोई दवाई हो गई या सर दर्द हो रहा है तो हम ये बाम वगैरह रात में यूज़ करते हैं, विक्स वगैरह यूज़ करते हैं। अच्छा, दिन भर की थकावट के कारण पूरे दिन काम करते करते कई बार होता है कि हम बिस्तर पे जाते हैं और बहुत ज़्यादा आलस आ जाता है और ये सारी चीज़ें में से कोई भी चीज़ हमें ज़रूरत पड़ती है ना तो हम बहुत ही ज़्यादा आलस करते हैं। तो आप एक काम कर सकते हैं, आप इस तरीके का पर्स ले लीजिए, जो ज्वेलरी वगैरह जब हम लाते हैं ना तो थोड़ा सा बड़े साइज़ का आप लीजिएगा तो इसमें काफ़ी सारे जो है ये सामान जो है आ जाएंगे। तो एक इस तरीके से डबल साइड टेप ले लीजिए और पीछे की साइड इस तरीके से लगा कर इसका स्टिकर रिमूव कर लीजिए। अब इसको आप कैसे यूज़ कर पाएंगे, बहुत ही आपका जो है मुश्किल भरा काम जो है वो आसान हो जाएगा। इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं जो आपको रात के टाइम में ज़रूरत पड़ती हैं वो सारी चीज़ें इस तरीके से आप इस पर्स में रख लीजिए और जो अपना बेड होता है ना उसके साइड में आप इस तरीके से इसको स्टिक कर लीजिए। अब कई बार होता है ना कि हम बिस्तर पर आ गए हैं, अब इन सारी चीज़ों में से हमें कोई सामान लेना है तो हमें प्रॉब्लम होती है, तो आप इस तरीके से बगल में जब रहेगा ना तो आप ईजिली ले पाएंगे। ज़रूर करके देखिएगा, छोटा सा हैक है लेकिन आपको ज़रूर काम आएगा, ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट स्टेप। कई सारे ऐसे ताले होते हैं जो काफ़ी ज़्यादा पुराने हो जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा दिन पर जब हम उसको यूज़ करते हैं, उसमें जब चाबी लगाते हैं तो अंदर के साइड जो है वो घूमता नहीं है। जब हम चाबी लगाते हैं उसमें वो टर्न नहीं होता है, जिसकी वजह से उसको खोलना बंद करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो उस टाइम आप एक काम करिएगा, जब भी इस तरीके के ताले में अगर आपको प्रॉब्लम होती है ना तो आप क्या करिए, उसमें थोड़ा सा नारियल तेल रख दीजिए। इसकी जगह आप सरसों का तेल भी ले सकते हैं और उसको एक आध बूंद आप इस तरीके से ये जो जहाँ पर हम की लगाते हैं ना वहाँ पर भी डाल दीजिए और साथ में जो ऊपर से लॉक होता है ना वहाँ पर भी आप डाल दीजिए। उसके बाद जब आप इसमें चाबी लगाकर थोड़ा सा घुमाएंगे, अगर उसी वक्त ये नहीं ठीक से वर्क करता है तो आप थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ भी सकते हैं। दस मिनट जब आप इसको छोड़ दीजिएगा और थोड़ा सा ये उसमें भिन जाएगा ना जब जो तेल होता है ना, उसके बाद जब आप चाबी लगा के इसको खोलिएगा ये बहुत ही आसानी से खुलेगा भी। अगर फिर भी नहीं खुलता है तो इस तरीके से थोड़ा सा तेल रखने के बाद आप इसको धूप में रख दीजिए। धूप में रखने से क्या होता है ना कि बहुत ही अच्छे से जो इस अंदर का जो लॉक होता है ना वो काम करने लगता है। उसके बाद आपके कितने भी पुराने जो ताले होंगे ना इस तरीके के, वो बहुत ही अच्छे से काम करने लगेंगे। जितना भी उसमें जंग लगा होगा ना वो भी आसानी से खुलेगा। ज़रूर करके देखिएगा, उम्मीद करती हूँ ये आइडिया भी आपको ज़रूर काम आएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप।
तो नेक्स्ट आइडिया यहाँ पर बॉटल से जुड़ी हुई है। कैसे हम किस तरीके से इन जो बॉटल्स होती हैं ना, पानी की बॉटल हो या फिर कोल्ड ड्रिंक की बॉटल हो, इनको कैसे हम रीयूज़ कर सकते हैं, कैसे हम छोटे छोटे जुगाड़ करके इनसे अपना काम निकाल सकते हैं, ये तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आई होप आपको ज़रूर पसंद आएगा और अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिएगा। तो मैंने लिया है यहाँ पर एक पानी की बॉटल, आप चाहे तो इसकी जगह कोल्ड ड्रिंक की बॉटल भी ले सकते हैं। उसके बाद आपको लेना है एक मार्कर। तो जैसे मैं मार्क कर रही हूँ सेम उसी तरीके से आपको मार्क करना है। तो कुछ इस तरीके से ऊपर की तरफ से हमें दो लाइनें लेकर आनी है और साइड में ले जाकर दोनों लाइन को हमें ज्वाइन कर देना है। तो इस तरीके से सामने से हमें दो लाइनें खींचकर उसके बाद इधर से हमें ले जाते हुए दूसरी तरफ हमें इसको ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा जो है मार्कर से हमने निशान बना लिया है। अब इसको क्या करना है, कैंची से हो या फिर कटर से हो, जैसे आपकी सहूलियत होगी आप इसको कट कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर यहाँ देखिए आप कट करके कुछ इस तरीके से जो ये बॉटल है वो हो जाएगा। उसके बाद ये जो स्टिकर है इसको भी मैं हटा देती हूँ। उसके बाद अब हमें क्या करना है, ये जो बॉटल का माउथ वाला हिस्सा है ना, इसको बैक साइड में लाकर यहाँ पर करके एक हमें गोलाई में मार्क कर लेना है। तो यहाँ पर भी हमें एक होल करना है। तो इसको भी इस तरीके से कट करने के बाद ये जो माउथ वाला हिस्सा है ना बॉटल का, इसको अंदर की तरफ इंसर्ट करके और इसमें हमें कैप लगा लेना है। अब इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, वो सब आपको वीडियो में आगे पता चलेगा, तो वीडियो में ज़रूर बने रहिएगा। तो इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, जैसे आपकी बालकनी हो गई या फिर जहाँ पे भी आप छोटे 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 इंडोर प्लांट्स वगैरह लगाना चाहते हैं ना, वहाँ पर कुछ इस तरीके से बॉटल को लगाकर और ये जो हमने होल किया था ना, इसमें लाकर इस तरीके से हमें फंसा लेना है। अब आप क्या कर सकते हैं, इसमें चाहे तो आप मिट्टी भी भर के कोई भी छोटे छोटे प्लांट्स लगा सकते हैं या फिर जैसे मनी प्लांट्स वगैरह होते हैं ना जो सिर्फ पानी में रहते हैं, आप वो वाले प्लांट्स भी यहाँ पर लगा सकते हैं। तो मैं छोटे छोटे जो मनी प्लांट्स होते हैं ना वो इस तरीके से लगाकर इसमें दिखा रही हूँ, बहुत ही प्यारा लगता है। और आप फ्री कॉस्ट में जो है आपका एक ऑर्गेनाइज़र बन गया, आपका एक पॉट बन गया है। और इसको आप कहीं पर भी लगा सकते हैं, अगर आप चाहे तो इसको छत पर भी अपने तार वगैरह पे डाल सकते हैं। इसमें आप अपने जो क्लॉथ क्लिप्स होते हैं ना वो रखने के यूज़ में आ सकता है, या फिर आप चाहे जिस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसे बनाने का तरीका एक ही है, लेकिन आप इससे कई तरह के काम निकाल सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अगर आपके पास भी पुरानी बॉटल्स हैं इस तरीके की, तो उसे फेंकने से पहले इस तरीके से ज़रूर इस्तेमाल करिएगा। फ्री कॉस्ट में आपके जो ऑर्गेनाइज़र हैं वो बन के रेडी हो जाएंगे। आई होप आपको ज़रूर पसंद आई होगी ये टिप। चलिए बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। इस तरीके के स्विच बोर्ड्स हर किसी के घर में होते हैं। इसमें जो ये थ्री पिंस लगे होते हैं ना, कई बार जो है काफ़ी ज़्यादा डेंजरस हो जाते हैं। जिनके घर में छोटे बच्चे हों तो ये कई बार होता है कि बच्चे जो है इसके अंदर उंगली अपनी जो है वो करने लगते हैं, या फिर कई बार होता है क्लीनिंग के टाइम में जो है जब हम इसको क्लीन करते हैं तो जो भी क्लीनर होता है इसके अंदर जाने का डर रहता है। तो आप एक काम कर सकते हैं, इस तरीके की आप बिंदी ले लीजिए, थोड़ी सी बड़े साइज़ की अगर बिंदी लीजिएगा तो ये बहुत ही अच्छे से काम करेगा। तो इस तरीके की बिंदी लेने के बाद आपको क्या करना है, ये जो होल्स हैं ना यहाँ पर इस तरीके से आपको लगा देना है, जैसे ये जो होल्स हैं बहुत ही अच्छे से कवर हो जाएंगे और ये देखने में भी कोई बुरा नहीं लगेगा और ज़्यादा किसी को पता भी नहीं चलेगा और बच्चों का ध्यान ज़्यादा इस पर जाएगा नहीं, जो कि इसमें उंगली जो डालते रहते थे ना वो दिक्कत नहीं होगी। और जब भी हम कोई क्लीनिंग करते हैं ना तो जो भी क्लीनर है अगर इसके अंदर जाने का डर भी नहीं रहेगा। तो इस तरीके से जो भी आपके स्विच बोर्ड में जो होल्स होंगे आप इस तरीके से उसको बिंदी की मदद से कवर कर सकते हैं। ज़रूर करके देखिएगा। चलिए देख लेते हैं अगले टिप। तो नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे संतरे वगैरह से जुड़ी हुई है। कई बार होता है कि हम उसको जब थंब से छीलते हैं ना तो हमारे थंब के नीचे बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है। तो आप इस तरीके से अगर इसको छीलेंगे ना तो आपका काम बहुत ही ज़्यादा आसान होगा। आपको क्या करना है, एक नाइफ़ लेना है और इस तरीके से बीचों बीच कट करके दो पीस में इसको कर लीजिए। उसके बाद एक पीस उठाकर आप बैक साइड से इसको थंब की हेल्प से पुश करिए आगे की तरफ। आप देखिएगा कि इसके जितने भी पल्प है ना वो बहुत ही आसानी से इस तरीके से आप निकाल पाइएगा। उसके बाद खाने में भी इसमें जो रेशे आ जाते थे ना वो भी नहीं आएंगे और जब भी आपको जूस वगैरह अगर निकालना होगा तो वो भी आप आसानी से निकाल पाएगा। और इसके जितने रेशे हैं ना वो सब इस तरीके से छिलके ही में रह जाएंगे, क्योंकि बच्चे कई बार आनाकानी करते हैं इनके रेशों की वजह से वो खाना पसंद नहीं करते हैं। तो इस तरीके से अगर आप उसको छिल के दीजिएगा ना तो बहुत ही आसानी से खाएंगे। तो ये तो थी पल्प की बात। अब हम इनके जो छिलके होते हैं उनको भी फेंकेंगे नहीं, इनको भी हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं ये आपके साथ आइडिया शेयर करने वाली हूँ। तो इस तरीके से इनको छोटे छोटे टुकड़ों में आप कट कर लीजिए। अगर आपके पास नींबू का छिलका है यूज़ किया हुआ आप वो भी ले सकते हैं। उसके बाद किसी भी बर्तन में आप थोड़ा सा पानी लेकर ये सारे जो कटिंग किए हुए छिलके हैं ना वो सब इसके अंदर डालकर और गैस ऑन करके गैस पे आप चढ़ा लीजिए। उसके बाद इसमें रख दीजिए दो तीन तेज पत्ता और इसको अच्छे से बॉयल हो करके रख लीजिए जब तक इसका जो कलर है ना वो चेंज ना हो जाए। इस तरीके से जो भी संतरे के छिलके के जो कलर है ना वो सब पानी में घुल ना जाए। उसके बाद ये आपका एक बहुत ही अच्छा होममेड फ्रेशनर बन के तैयार हो जाएगा। इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आएगी। अगर आप कभी जैसे kitchen में नॉनवेज वगैरह बनाते हैं या फिर कोई इस तरीके की अगर स्मेल आ रही है ना, तो अगर आप इस तरीके का जो रूम फ्रेशनर बनाकर रखते हैं और उसको स्प्रे करते हैं, आप देखिएगा आपके kitchen में से कभी भी बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी। नेक्स्ट आइडिया जो है वो इस तरीके के मिक्सी के जार से जुड़ा हुआ है। अगर आपके मिक्सी के जार के ब्लेड की धार कमज़ोर हो गई है तो आप उसमें थोड़ा सा एक मुट्ठी करीब चावल डालकर और उसको ग्राइंड कर लीजिए। आप देखिएगा जो आपके मिक्सी के जो ब्लेड है ना बहुत ही अच्छे से तेज़ हो जाएंगे। तो ज़रूर करके देखिएगा। तो दोस्तों यहीं पर आज के वीडियो का एंड करती हूँ और उम्मीद करती हूँ आज के सारे tips and tricks आपको लाइफ में कभी ना कभी ज़रूर काम आएंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको इनमें से कौन सी टिप सबसे ज़्यादा यूज़फुल लगी है और आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, ताकि मैं जान सकूँ मेरी वीडियो को कहाँ तक देखा जा रहा है। कल फिर मिलती हूँ ऐसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.